हलो फ्रेंड स्वागत है आपका bypey education trick चैनल पर दोस्तों मेरे इस चैनल पर आपको यूपी बोर्ट का स्लेबस कराया जा रहा है और यूपी बोर्ट के स्लेबस में क्लास 11 एगरी कल्चर के स्टो एंड के लिए और क्लास 12 एगरी कल्चर के स्टो एंड के लिए दोनों किलासों की वीडियो लगातार अप्लोड हो रही है दोस्तों लगातार आपको पढ़ाया जा रहा है तो आपको बताना चाहूँगा कि आप मेरी चैनल पे नए है या अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे rate करके subscribe बटन पे click कर ले और बराबर में bell icon की घंटी है उसको भी press कर ले इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो को upload करूँगा तो उसका notification सबसे पहले बेटा आपके पास पहुँच जाएगा देखिए इस वीडियो में हम बेटा question की बात करेंगे अबजयक्ट है हमारा बात्नी अगर मैं यूनिट की बात करूं तो यूनिट ही समय चल लही है वह जो ठर्ड टीसरी यूनिट चल लही है अब देखिए topics है हमारा वह है रसा रोहाड तो बेटा इसी रसा रोहड को आज समझना है रसा रोहड को समझना है इसके बाद रसरोल की क्रियविदी को भी समझना है तो समझिए इसकी थूरी को समझिए रसरोल की पौदो में उपर की और पौधो में उपर की और प्रभावेत होने बाला द्रभ सुध जल नहीं होता है अब आप समझिए लेकि कोई भी सब्सक्राइब आपको diagram के बाद यमसे समझाने की कोशिश कर रहा हूं फिर जल्दी से आपके समझ में आजाएब सब्सक्राइम और पिर्थवी पर नीचे देखिए यह जल भरा आए तो किया है यह देखिए चल है और प्रित्वी पर यह देखें मिट्टी के कड़ें क्या है यह सपोर्ज डैट यह मिट्टी है यहां पर आप मिट्टी ना दिखाएं तो सीधे सीधे जल बरा है जल बरा थो जल जो मिठी की स्र्थ्य पर और आया है तो यहां पर भी आप मिठ्टी में दिखाए गहां पिए क्या आको वीडियू दिखाई दे रही है कि एक सेकेंड का अब बिल्कुल दिखाई दे रहा होगा आपको देखिए यह सबस्ट्राइट है यह पूरी वाफ समझाओंगा एक्टू जयट आपको तो वीडियो को विलकुल लाज तक देखना आप वीडियो को लाज तक देखोगे तो जनली आपके समझ में आ जाएगा देखिए कुछ इस प्रकार से आप प्लांट बनाओगे आप किसी प्रकार से भी बना लेजिए मैं आपको सिर्फ समझाने की कोशिस कर रहा हूँ मेटा ठीक है आपको समझ में आना चाहिए बस चलिए सपोर्ड यह प्लांट है अब यह मिट्टी के अंदर प्लांट लगा हुआ है और नीचे जल भरा है अब आप मुझे एक बार बत शंट होगा नहीं होगा क्योंकि इस मिट्टी के अंदर क्या होगा भी अटा को नहीं होगे एक दिए के साथ भी उपर जाएंगे पौदे के पिट्टे भाग में चले जाएंगे तो इसके कहने का मतलब बेटा क्या था कि पौदों में उपर की और प्रभावित होने वाला द्रभ सुद्ध जल नहीं होता बिल्कुल सही बात है सुद्ध जल तो नहीं होगा सुद्ध जल कैसे हो जाएंगान कि जल जल मिट्व सी अंदर मिट्टी में है या पिटी में बैढ़ गख चलेगा अब आगे समझेए इसमें अनेग लवड मिस्रित होते हैं बिल्कुल सही बात हैं जो मैंने कहा आपसे सालट अनेक लवड्वर्ड मिस्त्रित होते हैं बिल्कु AWS मिक्स होते हैं बहुत सारे लवड्व और कई तो अनेक लवड्ड मिस्त्रित होती हैं अता है एक तनु तनूबिलियन है क्या कह दिया एक तनूबिलियन है जिससे रस कहते हैं जिसे हम क्या कहते हैं रस कहते हैं इस रस द्वारा जड़ों से पौधों के विभिन्द भागों तक इस्तानांत्रण की प्रिक्रिया को हम क्या कह रहा है अब मेरी बात आराम से समझे आप बिल्कुल नहीं होता को नहीं होता क्योंकि इस मिट्टी के अंदर अनेक लबड मिस्रित है या अनेक घनेच तत्व मिस्रित है यह बोल सकते हो तो इसमें अनेक लबड मिस्रित है इसलिए इसे हमने क्या कह दिया तनूबिलियन कह दिया अब इसी तनूबिलियन को हमने क्या कह दिया रस क सुम्जूंगार नीचे से उपर तक जड़ों से पौधे के इस पित्थ्यक भाग में यानि पौधे के प्रेतार्म और पित्थ्यक नीचे से पॉद्य के पिट्टेग वाइबीअ भाग में जब जाएगा तो ये फिरतेग बाइविय भाग के अंदर पहुंचने की क्रिया को बेटा हम क्या कहारे रहे है रसा रोहण कहारे है अब मेरी बात को आपने ध्यान से समझ लिया वोगा देखिए फिर से समझाता हूँ एक बार देखिए बेटा पौधों में पौधों के अंदर नीचे से उपर की और होने वाला जल या द्रब सुद्ध नहीं होता क्यों नहीं होता क्योंकि इसमें अनेक प्रिकार के क्या होते हैं खनिच लवण मिस्रित होते हैं या कह सकते हो लव हाग में या विभिन भागों टक पहुचाने का फॉल जो फ़ाल हो तक इस्तार अंतरल की क्रिए याने पहुंचने की क्रिया को क्या रbeing यहां को समझें देखिए अगली एडिंग से हमारी बोई बेटा रसा रोहर की क्रिया विदी, अब इस क्रिया विदी में क्या है समझे से, देखिए रसा रोहर की जो क्रिया विदी है उसे समझे आप, बेटा रसा रोहर की क्रिया विदी को समझने के लिए अनेक मत दिये गये हैं, यानि कुछ बैग्य निकों के द्वारा तीन बर्गों में डिबाइड किया गया है और तीनों मत और अलग-अलग बैग्यानकों को हैं तो सबसे पहले हैं यह नोग अलग मत ओ तीसरा मूल्दाब बात का सिद्दान तो बात समझ गे यह रसरोड की क्रियाविदी रसारोड की क्रियाविदी को समझने के लिए बैग्यानकों ने अंतनेक मत दिये हैं जो उनके अपने मत हैं अपने विचार हैं अब कौन कौन से मत हैं बैग्यानकों के दोड़ा तीन वर्गों में विवायत किया गया रसारोड के लिए पहला है जैविक बात तीसरा मुलदाबग का सद्दान, आप समझे यह तीनों में से कोई भी उपर नीचे हो जाए इस बात से हमें कोई लेना देना नहीं है, हो सकता है कि आप कोई भी फरक हमें नहीं पड़ेगा आपको तीनों बात समझाने हैं बस तो आज से पहले हम बात करेंगे कि किसी इसकी प्रॉக देर तो कि रसा रोड की क्रिया कैसी है जैविक क्रिया है और इस किरिया को करने के लिए जीवित होना आप सहक है इतना सा आपको इसमें लिखना है तो आप समझ के होंगे जैविक बाद में आपको क्या लिखना है तो बेटे रसा रोड की क्रिया विदी में आप आराम से समझ गया होगे फिर से एक बार आपको समझाने की कोशिस करता हूँ देखी रसा रोड की क्रिया विदी है इसमें लिखोगे कि रसा रोड की क्रिया विदी को समझाने के लिए अनेक मत दिये गए हैं, जो बैग्याने का उनने अपने अपने विचार दिये, अपने अपने मत दिये, बैग्यानकों के द्वारा तीन वर्गों में इसे विभाजित किया गया है, वो तीन वर कौन कौन से हैं, पहला है जैविक बाद, दूसरा है भोतिक बाद, तीसरा है मू होना आप सहक है बस जैविक बाद में इतना लिखना है अब सेकंड हैडिंग हमारी आएगी बहुत तिक बाद और थ्रड हैडिंग आएगी मूलताप का सिद्धान चलिए बेटे आगे समझे रसरोड की क्रिया विदी में तो सबसे पहले हमने देखे जैविक बाद को पढ़ होगे देखे बहुतिक बाद इसके अनुसार रसा रोड कैसी क्रिया बहुतिक क्रिया यह बेटा रसा रोड की बहुतिक क्रिया है और इसके लिए कोस्काव का जीवित होना आप सहक नहीं है उसके जश्ट अपोजिट उसमें वेटा क्याता जैविक बाद में आपने बता द तो थोड़ा सा मूल दाब बात के बारे में समझे डिटेल से देखिए जल द्वारा उत्पन इस द्रब इस तहतिक दाब को क्या कहते हैं मूल दाब के कारार तने के कटे हुए भाग से पाली निकलता है यानि जो तना है जो इस्टिम है बो मूल दाब के कारण जो तना है उसके कटे हुए भाग से क्या निकलता है पाली निकलता है इस क्रिया को रसा इस्त्राब कहते हैं मूल दाब जड़की उपाप्चे क्रियाओं के कारण उत्पन होने वाली सक्क्रिये क्रिया है मूलदाब जणकी उपापचे क्रियाओं के कारण उत्पन होने वाली कैसी क्रिया है सक्कर ये क्रिया है और बेटा इस क्रिया के लिए जड़ों का जीवित होना आप सेक है ये देखिए रसारोड हमने पढ़ लिया रसारोड की प्रभासा को जाना और रसारोड की क्रियाविदी यानी रसारोड की क्रियाविदी देखिए अलग-अलग बैग्यानिक ने जन्होंने अपने मत प्रस्तुत किये उन्होंने तीन सिद्दान्तों का वर्णम किया पहला जैबिक बाद दूसरा हमने पढ़ा बहुत तिक बाद और तीसरा हमने पढ़ा मूलदा बाद यह था हमारा रसरोवर अब देखिए दो बैग्यानिक और हैं जो हैं डिक्सन और जॉली और डिक्सन और जॉली ने किस सिद्दान पर कारिये करा किस सिद्दान पर बर्क करा तो दोस्तों, डिक्सन और जॉली के बारे में भी थोड़ा सा समझ लेंगे, लेकिन हम उसमें डीप में नहीं जाएंगे, ठीके, तो आप वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करिए, आपको वीडियो परसंद आती है, तो वीडियो को लाइक हैं कि वो किस सिद्दान पर कारिये करते हैं तो एक महतपूर सूचना को सुल लूजिए देखिए यह बाइप एजूकेशन ट्रिक चैनल है इस पे बेटा क्लास ग्यारा एग्री कल्चर के लिए फिजेक्स मैत और बॉर्टनी टीनो सब्जक्ट एटू जैट आपको कोसिस कीजिए आपको इटा फिजिक्स भी कम्प्लीड मिलेगी मैत भी कॉइंड रोटनी बीकॉंड शैक्त बाइट चैक्टर आपको प्रवाइट कराए जाएंगी तो देखिए दिक्षन दतभा टालग है और जोली अलग है तो देखिए इन्होंने क्या क्या है यह किस सद्धान पर कारिये करते हैं वो समझ लीजिए लेकिन हम इसके सद्धान को डीप में नहीं पढ़ेंगे ज्यादा गहराई में जाने की कोशिस नहीं करेंगे यह कितने तफ्धों पर एजल्क होता है जन जलका क्या है अटूट इस्तम होता है सेकिंड बट करता है सेकिंड सित्दांग पर देखी कौन सा है मत कोन सा है जल अढ़गों के मद 1647 ससंजन जल बल होता है यानि जल अड़गों के मत 1691 त ससंजन जल बल होता है ठरड की बात करें तो फेड हमारा हो जाएगा कि बास्पो सर्जन खिचाव के कारार जल इस्तम पर तनाप उत्पन होता है ये तीन मत हैं, ये तीन सिद्धानत हैं जिसके उपर तीन तत्थ हैं जिसके उपर डिक्सन तत्था जॉली का मत दिया गया है इसके हम deep में नहीं जाएंगे, इन headings को खोलेंगे नहीं यही तक समझेंगे क्योंकि ये अभी तक exam में question पूछा नहीं गया है लेकिन फिर भी मैंने आपके अंदर knowledge डाल दी, इस question की कुछ आएगा तो कुछ तो आपके दमाग में फसेगा ठीक है अगर आपको देखी वीडियो परसंद आती है तो बिटे ज्यादा से ज्यादा आपने दोस्तों में share करिए और वीडियो को like करिए बस इस वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनबाद आपका दिन सुबो और बेटा unit 3 आज समाप्त आपकी हो गई इस वीडियो के साथ unit 3 आपकी finish ओके